हेलो दोस्तो मेरा नाम शानवाज है और आज हम बात करने वाले है टॉप फार सोलर पैनल ब्रांस ओफ इंडियन मार्किट के बारे में तो दोस्तो अगर आप 2019 या 2020 में सोलर पैनल लेना चाहते है तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज़्यादा इंपॉर्टन होने वाली है तो वीडियो का इंडिंग तक जरूर देखना अगर वीडियो अच्छी लगती है तो आप इसे लाइक करें शेयर करें जो भी आपका कोशनों का कमेंड बॉक्स में जरूर टाइप करें चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि यही पर आपको मिलती है टेक्स्नलोजी से जोड़ी सार जानकारी पूरी डिटेल में तो चलिए फड़ा पर से वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों अगर हम सबसे पहले ब्राण की बात करें तो सबसे पहले ब्राण का नाम दियावा है टाटा पावर सोलार सिस्टम लिमिटेड टाटा एक इंडिन कंपणी है दोस्तों जोकी लॉंच हुई थी 1989 में इस कंपणी के हेटकॉर्टर है बैंगलोर के अंदर और इस कंपणी के पास टोटल 30 सालों का एक्सपिरेंस है यह कंपणी सोलार मॉड्यूस, सोलार सिल और सोलार के बहुत सारे अधस प्रोडॉक्स भी बनाती है इस कंपणी का टोटल 5.6% का मार्केट चेहर है इंडिन मार्केट के अंदर और यह कंपणी के प्रोडॉक्स में कॉलिडी काफी अच्छी होती है compliance काफी कम होता है और इनका service का जरा बिशुनी है तो अगर हम second company की बात करें तो second company का नाम है EMMVEE ये भी एक Indian company है दोस्तो जो कि launch हुई थी 1992 में इसका headquarter Bangalore के अंदर मौजूद है इस company की खास बात है दोस्तो कि ये company on grid modules, off grid modules, AC, solar modules, बहुत tap के solar के panels बनाती है इस company के पास total 500 से लेकर 1000 employees की team है और इनके product में भी quality काफी अच्छी होती है compliance काफी कम और इनका भी service का जरा बिशुनी है तो दोस्तो नंबर 3 की position पे जो company आती है उस company का नाम है Lume Solar System Private Limited अब ये एक Indian company है दोस्तो जो की launch हुई थी 2018 में इस company के co-founder का नाम है Mr. Amol Anand जो के एक ex-luminas के employee है ये company का headquarter दिल्ली NCR के अंदर मौजूद है और ये solar panel, solar inverter, solar charger और solar के बहुत सरे products को manufacture करके देती है इनके products में दोस्तो आपको latest technology की guarantee मिलती है और ये आपको पूरे के पूरे इंडिया में सिर्फ और सिर्फ तीन दिन के अंदर delivery का commitment करके देते है फिलाल दो दोस्तो ये company number 3 की position पे आती है लेकिन हो सकता है कि आने वाले एक या दो सालों में ये company number 1 की position को grab कर सकती है क्योंकि इनके products में आपको warranty सबसे ज़ादा आती है यानि कि इनके products में आपको तकरीबन 25 सालों की warranty आती है pricing काफी कम रहता और इनका service का ज़रा भी शुनी है मैंने आपको description के अंदर इस brand का link दिया हुए अगर आपको इस brand के बारे में और भी ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप link पे click करके open करके उसको देख सकते हो तो दोस्तो जो company number 4 की position पे आती है उस company का नाम है Moser Bear Solar Limited अब दोस्तो ये company launch हुई थी 1983 में in New Delhi इस company के products तकरीबन 100 से 20 ज़्यादा दिशों में available है इस company के पास total 8000 लोगों की एक team है और ये company solar products के अलावा बहुत सारे दूसरे products भी manufacture करती है example के तोर पर ये company floppy, disc, cd player, dvd player, home theater, mobile phone बहुत सारी चीजों को manufacture करती है तो दोस्तो नंबर 5 की position पे जो company आती है उस company का नाम है Indo Solar Limited अब ये भी एक Indian company है जो की launch होई थी 8 April 2005 में इस company के पास भी तकरीबन 14 सालों का experience है और इस company के headquarter दिल्ली में मौझूद है इस company के पास तकरीबन 300 लोगों का team है और सन 2014 में Indo Solar ने अजूरे power के साथ में एक contract sign किया था जिसमें उन्होंने अजूरे power को 60 मिली वार्स के power panel को supply करके दिया था तो दोस्तों ये कुछ information थी top 5 brands के बारे में अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज आप इसे like करे, share करे जो भी आपका question का comment box में जरूर टैप करे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि यही पर आपको मिलती है टेक्नोलोजीस तो जुड़ी सारी जानकारी पूरी डिटेल में धन्यवाद आपका दिन शुब रहे